तो आज हम सभी लोग पढ़ने वाले हैं Economic chapter number 3, Money And Credit. मनी का मतलब पैसा होता है और क्रेडिट का मतलब लोन होता है। ओके, तो चैप्टर पढ़ने से पहले हम लोग कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स को जान लेते हैं। ओके, तो पहले बात करते हैं डबल Coincidence Of Wants के बारे में। It's means that both the parties should agree to buy and sell each other goods. यानी कि दो पर्सन हो, एक आदमी अगर आपको बेचना चाहता है और दूसरा आदमी यह सामान खरीदना चाहता है तो इसी को हम डबल Coincidence Of Want बोलते हैं। मतलब कि अगर पहला आदमी बेचना चाहता है और दूसरा आदमी खरीदना नहीं चाहता है तो यह डबल Coincidence Of Wants नहीं होगा। अब यह भी जान लेते हैं कि Barter system क्या होता है। A system where goods are exchange, money is not used in a barter system, यानी कि सामान को एक्सचेंज करना। आइए इस Animation के जरिए समझते हैं। सपोज that यह राम है और यह राजू है। राम के पास बहुत सारा वेट है और राजू के पास शूज हैं। राजू को वेट की जरूरत है और राम को जूते चाहिए। तो राम क्या करेगा, फटाफट से राजू के पास जाएगा और राजू को अपना गेहूं देगा और जो राजू है, राजू फटाफट से उसको शूज दे देगा। यानी कि आपने इसमें देखा कि इसमें कोई भी पैसे का यूज नहीं किया गया। सो ये एक ऐसा सिस्टम है जिसमें आप प्रोडक्ट को बाय कर सकते हैं एंड सेल कर सकते हैं विदाउट यूजिंग द मनी। तो यही होता है Barter system. ओके, तो जानते हैं Money As A Medium Of Exchange क्या होता है। हम सभी लोग अपनी दिनचर्या के लाइफ में पैसे का बहुत ज्यादा उपयोग करते हैं, जिसमें से बहुत सारे गुड्स खरीदते हैं, ट्रांजैक्शन करते हैं और भी बहुत कुछ करते हैं। यही नहीं बल्कि हम पैसे को इजीली होल्ड भी कर सकते हैं। अगर हम कुछ खरीदना भी चाहते हैं तो हम पैसे की मदद से खरीद सकते हैं। इसमें डबल Coincidence Of Wants को हटा दिया गया और इसके जगह पे Money As A Medium Of Exchange को रखा गया। मनी बायर एंड सेलर के बीच में बहुत अच्छी तरीके से काम कर रहा है। So money is known as medium of exchange. अब जानते हैं Modern Form Of Money. इसमें शुरुआती समय में कुछ कॉइन्स यूज किए जाते थे, जैसे कि ग्रेन एंड कैटल का यूज किया जाता था as a money. Metallics coins का भी यूज किया जाता था, जैसे कि गोल्ड, सिल्वर, कॉपर कॉइन्स। फिर उसके बाद करेंसी आई एज अ पेपर नोट्स और कॉइन्स के तौर पे, और ये पेपर नोट्स और कॉइन्स जारी किया गया आरबीआई इंडिया के जरिए। अब इसमें एक सवाल उठता है, why is money accepted as a medium of exchange? So इसको एक्सेप्ट इसलिए किया जाता है क्योंकि कंट्री की गवर्नमेंट उस पर अधिकार दिया है। और भारत में एक रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है जो केंद्र सरकार की ओर से करेंसी नोट्स जारी करता है। बात करते हैं Deposit Of Banks, यानी कि बैंक्स में जमा करना। इसमें क्या होता है कि पीपल्स अपना अकाउंट खोलते हैं जिसमें कि अपना पैसा जमा कर सकें, और इसलिए भी करते हैं कि बैंक्स में पैसे सुरक्षित रहेंगे। यही नहीं बल्कि लोग इस पैसे को बैंक से निकाल भी सकते हैं, जिसको एक Demand Deposit बैंक भी बोला जाता है।
अब चलिए यह भी जान लेते हैं कि Demand Deposit क्या होता है। वे लोग इसमें एक इंटरेस्टिंग फैसिलिटी को ऑफर करते हैं जो कि एक पेपर की तरह दिखने वाला चेक होता है। इसमें यह इंस्ट्रक्टेड होता है कि आपको कितना पैसा भेजना है और किसको भेजना है। आप इसकी मदद से इजीली पैसे भेज सकते हैं और पैसे इसके बैंक से कट जाएंगे, यानी कि जिसके नाम से चेक जारी किया गया होगा उसी के बैंक से पैसे कटेंगे। अब जानते हैं Loan Activities Of Banks. इसमें हम पढ़ेंगे कि बैंक्स लोन देने के लिए कौन सी गतिविधियों का उपयोग करती हैं। Banks keeps only some amount of the total depends as a cash, यानी कि बैंक्स पूरे पैसे में से सिर्फ कुछ परसेंट पैसे ही अपने पास रखती है to meet the demand of the borrower, यानी कि जो उधार लेने वाला है। और भारत में जितने भी पैसे जमा होते हैं उसका सिर्फ 15% ही अपने पास बैंक रखता है in the form of cash. लेकिन बात आती है कि बैंक्स पैसे कैसे कमाते हैं। सो टॉपिक है How Does The Bank Earn. Banks जब भी लोन देती हैं तो एक सर्टेन अमाउंट ऑफ चार्ज या इंटरेस्ट रेट लेती है। और यह भी देखा गया है कि जब बैंक्स लोन देती है तो हाई इंटरेस्ट रेट चार्ज भी काटती है। यानी कि सिंपल सी बात है, बैंक्स पैसे कहाँ से कमाती है? बोरोवर्स को लोन देकर। ओके, तो अब बात करते हैं Two Different Credit Situation पर। फर्स्ट है Festival Season एंड सेकेंड है Swapna's Problem. इनकी स्टोरी जानने से पहले हम लोग जानते हैं क्रेडिट होता क्या है। क्रेडिट में बोरोवर और लेंडर के बीच में एक समझौता होता है। बोरोवर कौन होता है? जो पैसे उधार लेता है, और लेंडर कौन होता है? जो पैसे उधार में देता है। इनमें यह समझौता होती है कि आप मेरा फ्यूचर में पैसे वापस कर दोगे। जानते हैं Festival Season. इसमें सलीम की कहानी है। बहुत बड़ा ट्रेडर आता है और सलीम को 3000 पेयर ऑफ शूज बनाने का ऑर्डर देके जाता है। लास्ट ट्रेडर बोलता है कि मुझे इसी मंथ में चाहिए। उसके बाद सलीम इस ऑर्डर को एक्सेप्ट करता है और फिर कुछ लेबर को हायर करता है स्टिचिंग एंड पेस्टिंग के लिए। सलीम रॉ मटेरियल्स भी खरीद लेता है जो कि बहुत एक्सपेंसेस होते हैं। यहाँ पर सलीम इसको कंप्लीट करने के लिए टू सोर्सेज से लोन लेता है। फर्स्ट लोन यह लेदर सप्लायर से लेता है और उससे प्रॉमिस करता है कि मैं आपके पैसे पे कर दूंगा। सेकेंड लोन यह लार्ज ट्रेडर से ही लेता है। वह बोलता है कि 1000 पेयर ऑफ शूज का पे कर दो आप एडवांस में। फिर उसके बाद कुछ पैसे इकट्ठे हो जाते हैं, फिर वह शूज कुछ और पेस्टिंग भी कर देता है 3000 शूज का। एंड ऑफ द मंथ में सभी ऑर्डर को यह डिलीवर करवा देता है और यह अच्छा खासा पैसा भी कमाता है। उसके बाद वह जो लेदर सप्लायर से पैसा लिया होता है वो उसको वापस कर देता है, तो उसका बहुत ज़्यादा बेनिफिट्स हो जाता है। तो यहाँ पर सलीम के लिए यह क्रेडिट पॉजिटिव रोल कहलाता है। अब बात करते हैं Swapna's Problem की। स्वप्ना एक स्मॉल फार्मर है जो कि ग्राउंड नट उगाना चाहती है, जिसके पास 3 एकड़ जमीन है। वह जाकर लोन लेती है मनी लेंडर से फर्टिलाइजर्स को खरीदने के लिए। इसको यह विश्वास था कि मेरे फसल अच्छे से हो जाएगी तो मैं इस फसल को बेच के मैंने जिससे पैसा लिया हुआ है मैं उसका पैसा वापस कर दूंगी, लेकिन ऐसा नहीं होता है, उसकी फसल खराब हो जाती है। फिर स्वप्ना क्या करती है, फिर नए साल में यह एक नया लोन लेती है खेती करने के लिए। उसका फसल हो तो जाता है लेकिन कुछ ठीक ठाक नहीं होता, जिसकी वजह से वह जो पुराना लोन है वह भी वापस नहीं कर पाई और नया लोन भी तैयार हो गया। और यह अब लोन चुकाने के लिए यह जमीन का अपने एक पार्ट बेचती है, जिससे वह लोन को चुका पाती है। तो स्वप्ना के केस में देखा जाए तो स्वप्ना को यहाँ पे कोई भी प्रॉफिट नहीं हुई, तो यह स्वप्ना के लिए क्रेडिट निगेटिव रोल कहलाता है। अब पढ़ते हैं Terms Of Credit को। टर्म्स का मतलब होता है शर्त, ऑफ का मतलब होता है का और क्रेडिट का मतलब होता है लोन। यानी कि लोन लेने के कुछ शर्त हैं, यानी कि जो लेंडर होता है वह बॉरोवर को कुछ देता है, जैसे कि मनी, गुड्स और सर्विसेज। देने के बाद यह Terms Of Credit के तौर पर उससे इंटरेस्ट रेट लेता है, मेड ऑफ रीपेमेंट के लिए बोलता है और इससे एक डॉक्यूमेंटेशन भी मांगता है। इन सभी को Collateral भी बोला जाता है। जान लेते हैं Collateral क्या होता है। Collateral is an asset that the borrower owns such as land, building, vehicles, livestock, deposit with banks and uses this as a guarantee to lender until the loan is repaid. यानी कि जो आपका लेंडर है या बॉरोवर से एक सिक्योरिटी के पर्पस पर इसमें से कुछ चीजों को लेता है, जैसे कि house paper, vehicles paper, deposit with bank, यानी कि जितना ट्रांजैक्शन आपने किया हुआ है, जैसे कि ज्वेलरी और भी बहुत कुछ। इसमें से एक चीज लेंडर को देनी पड़ती है, तभी जो आपका लेंडर है वह बॉरोवर को लोन देता है। और इसमें यह भी होता है अगर बॉरोवर ने लेंडर का लोन वापस ना कर पाया तो लेंडर क्या करेगा, जो सिक्योरिटी के पर्पज से उससे बिल्डिंग पेपर्स, हाउस पेपर्स या व्हीकल्स पेपर, इसमें से कुछ भी एक लिया होगा, यह बेचकर अपना लोन चुकता करेगा। और हाँ, आपसे मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपको यहाँ तक चैप्टर समझ आया हो तो वीडियोस को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो इसी बात पे चलते हैं Formal And Informal Sector Credit पर। जानते हैं पहले फॉर्मल सेक्टर क्रेडिट क्या होता है। जब आप किसी बैंक ऑपरेटिव से लोन लेते हैं तो यह फॉर्मल सेक्टर क्रेडिट होता है। अब जान लेते हैं इनफॉर्मल सेक्टर क्रेडिट क्या होता है। जब आप friend, relative, money lender, trader से लोन लेते हैं तब यह आपका इनफॉर्मल सेक्टर क्रेडिट होता है। यानी कि जब अपने दोस्तों से, रिश्तेदारों से पैसे उधार में लेते हो तब यह इनफॉर्मल सेक्टर क्रेडिट होता है। लेकिन इनफॉर्मल सेक्टर में कुछ प्रॉब्लम भी है। तो टॉपिक है problem in informal sector of credit. Number one problem है नो रूल्स एंड रेगुलेशन, यानी कि इनफॉर्मल सेक्टर में कोई भी रूल्स एंड रेगुलेशन नहीं है। कोई लेंडर कितना भी चार्ज काट सकता है एक बोरोवर से। Problem number two, high interest. अभी मैंने आपको बताया बोरोवर से एक हाई इंटरेस्ट रेट चार्ज भी काटा जाता है। प्रॉब्लम नंबर तीन, रिडक्शन इन अर्निंग। अगर बोरोवर ने ज्यादा लोन लिया तो उसको ज्यादा रेट ऑफ चार्ज देना पड़ेगा। इससे क्या होगा कि बोरोवर को लोन का इंटरेस्ट रेट चार्ज कराने में बहुत ज्यादा पैसा पे करना पड़ेगा। प्रॉब्लम नंबर फोर, डेप्ट ट्रैप, मतलब कि कर्ज में डूब जाना। यानी कि बोरोवर ने लेंडर से लोन लिया और लोन न पे कर पाया और इस पे रेट ऑफ इंटरेस्ट चार्ज बढ़ता गया, जिसकी वजह से वह कर्ज में डूब जाएगा। और आरबीआई के कुछ फंक्शंस भी हैं। सो टॉपिक है फंक्शंस ऑफ आरबीआई। आरबीआई का फुल फॉर्म होता है reserve bank of India. Reserve bank of India एक सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया है। आरबीआई मॉनिटरिंग करता है बैंक में पैसे को मेंटेन रखने के लिए।
जितनी भी बैंक हैं टाइम टू टाइम एक रिपोर्ट सबमिट करती हैं आरबीआई को for whom they are lending, how much they are lending. RBI यह भी बताता है रिच पीपल को कितना लोन देना चाहिए और बिजनेसमैन को कितना लोन देना चाहिए। अब चलते हैं अपने चैप्टर के लास्ट टॉपिक पर, self help group for the poor, यानी कि गरीब अपनी सहायता करने के लिए एक खुद का समूह बनाते हैं। इसमें क्या होता है कि 15 से 20 मेंबर आते हैं जो कि बिलोंग करते हैं आस पड़ोस के ही, और हर एक मेंबर से 25 से 100 रुपये लिए जाते हैं, उससे अधिक भी लिया जाता है depending on the ability of the people. और इसमें लोन लेना भी आसान होता है कंपेयर एज अ बैंक। इसका एक यह फायदा है कि अगर आपके पास Collateral नहीं है तब भी आपको लोन्स मिल जाता है। तो अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय, जय हिंद, और सब्सक्राइब कर दीजिएगा।